हाँ दोस्तों, मेरा नाम Devratn Agrawal है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये Video बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस Video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि F P C frame per second या जो रिफ्रेश रेट होता है उसमें क्या डिफरेंट होता है, क्या डिफरेंसेस है उसमें, वो किसकी प्रॉपर्टी मानी जाती है। और मैं आपको बताने वाला हूँ इस Video में कि Video किसे कहते हैं, और तो ये भी देखें इस Video में। और साथ में ये Video किन के लिए ज़रूरी है, ये Video उनके लिए ज़रूरी है जो हाई कॉन्फ़िगरेशन वाला एक पीसी डेवलप करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल फॉर गेमिंग के लिए या अच्छे ग्राफिक डिज़ाइनिंग के लिए। और ये Video उनके लिए ज़रूरी है जो डिस्प्ले ख़रीदना चाहते हैं, अपने फ़ोन का अच्छा और आउटपुट चाहते हैं। जो ये Video उनके लिए भी ज़रूरी है जो फ़ोन को बेच रहे हैं, जैसे जो शॉपकीपर्स होते हैं, जो दुकान पर रहकर जो फ़ोन का प्रोसेसर तो अच्छा बता लेते हैं और जो सारी टेक्नोलॉजी बता लेते हैं, पर डिस्प्ले के बारे में सिर्फ एच डी कहकर रुक जाते हैं। वो ये नहीं बता पाते कि कौन से मोबाइल का, कि वो ये नहीं बता पाते कि कौन से मोबाइल का डिस्प्ले ज़्यादा बेहतर है और उसमें आपको क्या आउटपुट मिलने वाला है। तो इस Video को पूरा देखिए, क्योंकि इस Video में मैंने आपको बताया है एक Technician की नज़र से कि कैसे अपने फ़ोन को बेचें और अच्छे टेक्निकल ज्ञान के साथ अपने कस्टमर का दिल जीतें। तो दोस्तों इस Video में आपको बताना चाहता हूं कि सबसे पहले फ्रेम पर सेकंड क्या होता है। तो फ्रेम पर सेकंड एक Video की प्रॉपर्टीज़ होती है। अब Video क्या होता है, Video कुछ नहीं, सिर्फ एक इमेजेस की सीरीज श्रृंखला, मतलब एक सीरीज ऑफ इमेजेस होता है। फॉर एग्जांपल आप एक इमेज एक सेकंड में देखते हैं, सो वहाँ एक सेकंड में कई इमेजेस को एक साथ दिखाया जाता है और एक सीक्वेंस में दिखाया जाता है। तो हमें वो एक स्टिल ना रखकर एक मूविंग लगती है जो जिसको हम Video कह सकते हैं। सो Video बेसिकली कुछ नहीं है, एक इमेज सीरीज श्रृंखला, जैसे कि मैंने आपको कहा। अब कैसे पता करना है और उसी की प्रॉपर्टीज़ को उसको और उसी की प्रॉपर्टीज़ को उसको फ्रेम पर सेकेंड एफपीसी कहा गया है। अब कैसे पता करें कि किस Video में कितने फ्रेम या कितने एक सेकंड में इमेजेस को चलाया जा रहा है? तो दोस्तों उसको पता करना बहुत ज़्यादा आसान है। आप किसी भी फॉर्मेट एम पी फोर या एम, आप किसी भी फॉर्मेट एम पी फोर या जो भी आपके पास फॉर्मेट है आपके Video का, आप उसको राइट क्लिक कीजिए, उसकी प्रॉपर्टी में जाइए, उसके बाद एक विंडो ओपन होगा, फिर आप उसको ऊपर एक डिटेल करके टैब होगा, उसको क्लिक करेंगे, सो आपको वहाँ पे फ्रेम रेट आपको देखने को मिलेगा नीचे बीच में, और वहाँ आपको, आपको वहाँ देखने को मिलेगा कि इक्वल थर्टी फ्रेम रेट या फोर्टी फ्रेम रेट। जैसे कि आप, मैं आपको स्क्रीन में साइड दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर है थर्टी पॉइंट फाइव फ्रेम पर सेकेंड। इसका मतलब यह है कि एक फ्रेम में इतने फोटोज़, इतने सारे तीस फोटो, मतलब इतना लगभग फोटो, तीस करीबन फोटोज़ को एक सेकंड में चलाया जा रहा है। तो वो हमको स्टिल ना देख के एक मूविंग, एक, एक मूवी की तरह दिखाई देती है, इसलिए इसको Video कहा जाता है। सो आई होप कि आप फ्रेम पर सेकंड समझ गए होंगे। थोड़ी इसको और अच्छे से समझाना चाहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ मैंने आपको बताया है कि Video का फ्रेम पर सेकंड क्या होता है, पर अगर मैं आपको बताऊं कि एक Video जो आप देखते हैं वो किस में देखते हैं, वो आप देखते हैं डिस्प्ले पे। सो, अगर आपने मान लीजिए एक Video बनाया जिसमें उसका जो फ्रेम पर सेकंड है वो तीस है। मान लीजिए आपने एक फोर के Video बना लिया और आप एक नॉर्मल डिस्प्ले में देख रहे हैं, तो आपको तो पता है कि Video इतना अच्छा स्मूथ नहीं चलेगा, कहीं ना कहीं लैग करेगा या फिर बिल्कुल नहीं चलेगा। उसका रीज़न क्या हो सकता है? वो हो सकता है वो आपके जो डिस्प्ले के रिफ्रेश रेट होते हैं वो आपके फ्रेम पर सेकेंड के रिफ्रेश रेट के साथ में मैच नहीं करते हैं। जी हाँ, जैसे फॉर एग्जांपल आपका जो Video है उसके अंदर एक सेकंड में सत्तर इमेजेस चल रही हैं, पर आपकी जो डिस्प्ले की जो रिफ्रेश रेट है वो केवल साठ हर्ट्ज़ का है। मतलब आपका जो डिस्प्ले है वो साठ हर्ट्ज़ का है केवल। आपने देखा होगा ना कि डिस्प्ले आते हैं साठ हर्ट्ज़ के, सत्तर हर्ट्ज़ के, अस्सी हर्ट्ज़ से एक सौ बीस हर्ट्ज़ या एक सौ चवालीस हर्ट्ज़। अब कौन सा लूँ भाई, मेरे को साठ हर्ट्ज़ ही चलेगा। भाई मैंने कंप्यूटर डेवलप कर लिया, अच्छा जीपीयू लगा लिया, अच्छा सीपीयू लगा लिया और अच्छे कॉन्फ़िगरेशन मैंने डेवलप किए, अच्छी रैम लगा ली, फिर भी मुझे आउटपुट नहीं मिला, फिर भी मेरा गेम लैग हो रहा है। रीज़न क्यों? क्योंकि आपने Monitor पर ध्यान नहीं दिया। आप Monitor यूज़ कर रहे हो साठ हर्ट्ज़ का और आप आउटपुट निकाल रहे हो नब्बे हर्ट्ज़, सो ये कहीं ना कहीं जस्टिफाई नहीं है। सो इसलिए मैं कह रहा हूँ इस Video को पूरा देखिए, क्योंकि आपको आगे मैं बताऊंगा रिफ्रेश रेट क्या होता है। दोस्तों जैसे कि फ्रेम पर सेकेंड होता है Video के लिए, वैसे ही रिफ्रेश रेट होता है, एक Monitor की प्रॉपर्टीज़ होती है। Monitor अपने वही इमेजेस को एक सेकंड में कितनी बार चलाता है ये डिपेंड करता है उसके रिफ्रेश रेट पर, जिसको नापा जाता है हर्ट्स में, जो उसकी फ्रिक्वेंसी होती है। अगर मैं आपको बात करूँ एग्जांपल के लिए कि एक Video का एक जो फ्रेम पर सेकंड है वो थर्टी है और जो आपके Monitor है वो सिक्सटी है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। पर अगर वहीं पर अगर आपका फ्रेम पर सेकेंड नब्बे चला जाता है और Monitor का जो हर्ट्स है वो केवल साठ है, मतलब आप एक अच्छा फुल एच डी Video या फोर के Video आप एक अच्छे Monitor पे देख रहे हैं, नॉर्मल Monitor पे देख रहे हैं जो कि केवल एच डी है, तो उसमें क्या होगा कि जैसे नब्बे जो आपके फ्रेम पर सेकेंड है पर आपका जो फ्रिक्वेंसी है वो साठ है, मतलब एक सेकंड में साठ फ्रेम ही चलाएगी और यहाँ पे नब्बे चाहिए हमको। सो इसका मतलब तीस फ्रेम कहीं ना कहीं लैक हो जाएंगे, कहीं ना कहीं मिस हो जाएंगे, कहीं ना कहीं आपके स्किप हो जाएंगे। मतलब एक फ्रेम चलेगी, एक फ्रेम, एक फ्रेम चलेगी, मतलब एक जैसी फ्रेम चलेगी उसके बाद में जैसी दूसरी आएगी वो स्किप हो जाएगी और तीसरी फ्रेम डायरेक्ट आ जाएगी। इसका मतलब जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, इसको समझाने के लिए जैसे मैं यहाँ से यहाँ जा रहा हूँ, देखिएगा मैं यहाँ से यहाँ जा रहा हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, ये तो एक हो गया, ये एक कंप्लीट फ्रेम हो गया और ये कंप्लीट एक Video सिनारियो हो गया। अब मैं बात करता हूँ, अब आपको या अगर मान लीजिए मैं ये एक ये वाला फ्रेम हो गया, एक ये वाला फ्रेम हो गया, अब ये एक ये तीन फ्रेम इसमें फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं। अब मान लीजिए कि आप इसको चला रहे हैं एक नॉर्मल, आप इसको चला रहे हैं एक नॉर्मल डिस्प्ले में, तो ये Video कैसा दिखाई देगा, मतलब ये Video आपको लैकिंग मिलेगा। मतलब पहला आपको जो Video का सही आउटपुट था वो ऐसा मिल रहा था, पर अब आपको Video ऐसा, मतलब सीधा आपको एक फ्रेम के साथ एक फ्रेम से तीसरे फ्रेम पे शिफ्ट कर देगा। मतलब आपको लगेगा कि यार मैं बीच में कहाँ था। सो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं वो आपको लैकिंग मिलेगी और वो आपको उतना मज़ा नहीं आएगा। दोस्तों अगर आप एक हाई कॉन्फ़िगरेशन पीसी डेवलप कर रहे हैं तो आपको Monitor भी आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका गेम का कॉन्फ़िगरेशन या आपका सीपीयू या जीपीयू कितना हर्ट्स आपको निकाल के दे रहा है, उतने ही हर्ट्स का आप Monitor परचेस कर सकते हैं। आप 100 पर जा सकते हैं, 120 जनरली अभी के जो डिस्प्ले आ रहे हैं नए फ़ोनों के जो OLED, AMOLED जो डिस्प्ले आ रहे हैं वो 120 हर्ट्स पर रिफ्रेश रेट के हिसाब से आ रहे हैं। रीज़न क्या है कि अगर आप मान लीजिए मेरे पास दो फ़ोन हैं और एक में 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले लगा है और एक में खाली 80 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले लगा हुआ है, तो मैं कहने को ये हो सकता है कि मैं कहूँ कि भैया अगर आप इसमें अच्छे गेम खेलो, जैसे पबजी जैसे गेम या कोई भी गेम जो हाई कॉन्फ़िगरेशन के साथ में आए, सो इसमें आपको वो गेम बिल्कुल स्मूथ चलेंगे और बिल्कुल लैग नहीं मिलेगा। पर यहीं पर वही गेम आपको स्मूथ नहीं मिलेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं वो गेम स्किप करते जाएंगे, अपने फ्रेम को स्किप करेंगे तो वो कहीं ना कहीं उसको टेक्निकल भाषा में जैसे हम बोलते हैं लैकिंग, आपको लैग देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये बिल्कुल समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके डिस्प्ले का जो हर्ट्ज़ होता है वो कितना है। अगर आप ये जान लें तो आपको बेहतर होगा बेचना, आपको बेहतर होगा ख़रीदना और आपको बेहतर होगा उसको यूज़ करना। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया हो और इसमें आपने थोड़ी बहुत जानकारी ली हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इससे पहले मैंने आपको वीडियो दिया था कि किस तरह से क्वालकॉम और मीडियाटेक के प्रोसेसर में कौन सा प्रोसेसर सबसे अच्छा माना जाता है। सो यहाँ आपको मैंने आज वीडियो दिया है कि किस तरह रिफ्रेश रेट और एफपीसी में अंतर निकाला जाए या उसकी प्रॉपर्टीज़ या वो किन चीज़ या वो किन चीज़ों की प्रॉपर्टीज़ होती है और क्यों वो ज़रूरी होती है। नेक्स्ट मैं आपको जो वीडियो देने वाला हूँ वो देने वाला हूँ टेक्निकली स्पेसिफिकेशन एक क्वालकॉम के बारे में और एक मीडियाटेक के बारे में। वो पूरा वीडियो देखिएगा क्योंकि इस वीडियो से आपको मिलेगा बहुत सारा ज्ञान और ज्ञान के लिए एक बेल आइकन, एक सब्सक्राइब का बटन और एक लाइक और एक शेयर बनता है। Thank you very much, keep updating, keep motivating.
प्यारे भाइयों, एक बार मेरे साथ बोलो, इंडिया का नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन? इंडिया का सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन? थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच.
दो बार किया है। ये फेक तो नहीं बनना है, बताओ। तीन बार ऑन मोबाइल में, बिल्कुल आपने किया है। तो हमको पता है हमको कौन सी वैल्यू का लगाना है बिना सर्किट डायग्राम के। अच्छा, किस किस को स्कीमेटिक रीड करना अभी बन जाएगा, मुझे बताओ। सर्किट डायग्राम एटलीस्ट रीड करना बनेगा यहां पर, क्योंकि सर्किट डायग्राम रीड करना नहीं, रिसीवर और रिंगर जिस जिस जिसका हमने अभी पीसीबी देखने का नजरिया क्या हुआ है, बिल्कुल चेंज हुआ।
बिल्कुल चेंज हो गया सर।
आपका नाम क्या है, कहां से है?
जी मनोज कुमार दिल्ली से।
मनोज, दिल्ली से इतना बड़ा शहर, साउथ नॉर्थ दिल्ली इतना बड़ा, आप छोटे से जबलपुर में क्यों?
सर मैं बता नहीं सकता, ये इंस्टीट्यूट बेस्ट है और सारे टीचर है ना बहुत बेस्ट है सर। मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। जिसे सीखना है यहाँ पे आके सीखो, है मोबाइल पे ज्ञान नहीं मिलेगा। अगर सीखना है यहाँ पे आके सीखो, प्रॉपर नॉलेज मिलती है सर। एक एक पॉइंट जो हम छूट जाता है इसके बारे में यहाँ पे पढ़ाया जाता है सर, बिल्कुल, और प्रैक्टिकल करवाया जाता है सर।
क्या बात है, ताली बजा दीजिए सर इनके लिए।
सर ये पीसीबी देखने का नजरिया पुरानी बात हो गई। यहाँ से जब हम जाएंगे तो पीसीबी से बात करने लगेंगे। जब हमारे हाथ में मल्टीमीटर होगा ना तो हम पहचान जाएंगे कि कहाँ से क्या फॉल्ट है।
क्या ही बात है।
तो बहुत बेरी, बहुत ये कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा आना चाहिए।
और सर ये, ये एक बात है सर, मैं भी फ्रेशर हूँ, आपको तो सर रात को बारह बजे भी मत पढ़ना होता है, बारह बजे भी हमारा मैसेज आता है और हम ये लेके बैठ जाते हैं जो ये कंपोनेंट को पूरा सर्किट डायग्राम बना के देना पड़ता है, जो हमारे पास कुछ औजार ही नहीं होता है।
बोलिए।
ये बैठ
जबकि नौ डिग्री टेम्परेचर चल रहा है जबलपुर का, इतने कम डिग्री में लोग कंबल में घुस जाते हैं।
इतना भी टाइम में हम लोगों को उठ के सर अभी सर्किट बना के देना पड़ता है बिना औजार के।
क्या हुआ? बिल्कुल
ये है, ये है, ये इंस्टीट्यूट का review।
thank you very much.
An ISO 9001 and 2008 Certified Institute. AsiaTelecom. Advanced Mobile Repairing Institute. Call for admission 9644139972. Download mobile free repairing Android apps. Link in description.